गैस 24 फरवरी 2022 से लेकर अभी तक रूस और युक्रेन के बीच लड़ाई जा रही है जो खतम होने का नाम नहीं ले रही है इस दो देसों के बीच की लड़ाई में आम आदमी का जीवन भी पूरी तरीके से तहस महस हो गया है और तो और रूस और युक्रेन के इस लड़ाई जिसमें युक्रेन के सोल्जर के बैक से उसका आईफोन प्रो निकालते हुए दिखाया गया है जिसके अंदर एक गोली लगने का निशान भी दिखाई दे रहा है गाईस 2019 के इस आईफोन मॉडल ने बुलेट प्रूफ जैकिट का काम किया है जिसने युक्रेन के सोल्जर क जान बचायी है और जैसे ही ये वीडियो शोशल मीडिया पर अपलोड हुआ वैसे ही कुछ देर में देखते ही देखते इस वीडियो पे लाखों में व्यूज़ आ गये गाईस आपको क्या लगता है रूस और युक्रेन के बीच की ये वार कब खतम होगी और ये वार अग